Welcome to zero Se Genius Tak। इस क्यू टेस्ट में आपसे पूछेंगे gk के 25 इंपॉर्टेंट सवाल और उसके जवाब भी बताएंगे। ये सवाल आपके सिलेबस को फुली फॉलो करता है और ये एपिसोड नंबर 72 है। यदि आपने पिछले एपिसोड को नहीं देखा है तो उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो चलिए इस क्यू टेस्ट को शुरू कर लेते हैं। इनमें पूछेंगे 25 सवाल, जिनमें से आपको 12 सवालों को कम से कम सही जवाब देना अनिवार्य है। पहला सवाल, श्रीरंगपट्टनम में अंग्रेजों ने किसे पराजित किया था? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे 5 सेकंड का समय। ज़्यादा समय चाहिए तो आप वीडियो को रोक सकते हैं। तो आंसर सोचने के लिए समय शुरू होते हैं अब। राइट आंसर है option number B Tipu Sultan. Question number 2, वित्त आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? सही जवाब है option number B KC Neogy. Question number 3, उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? सही जवाब है option number B Preeti Sen Gupta. Question number 4, 3 दिसंबर 1984 को भोपाल में किस गैस को रिसाव हुआ था? ये सवाल आपके 2018 के एग्जाम में पूछा था। राइट आंसर है option number D methyl isocyanate. Question number 5, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, माफ करिएगा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे जो कांग्रेस के तीसरे अधिवेशन में अध्यक्ष बनाए गए थे? इंपॉर्टेंट हो जाता है सवाल। सही जवाब है option number A Badruddin Tyabji. Question number 6, पुष्पों का अध्ययन क्या कहलाता है? आप अपने बुक में इस चैप्टर को जरूर पढ़ लीजिएगा। सिक्कों का अध्ययन क्या कहलाता है, सपनों का अध्ययन क्या कहलाता है, सौंदर्य का अध्ययन क्या कहलाता है, इस सब इंपॉर्टेंट होते हैं। एक सवाल आपके एग्जाम में पूछ लेता है। इसका राइट आंसर है option number C anthology. Question number, दोस्तों आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप अपने फ़ोन के इंटरफेस में सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस को फॉलो करता है। धन्यवाद। क्वेश्चन नंबर 7, कोदाईकनाल किस पर्वत श्रेणी में स्थित है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए पालनी पर्वत। क्वेश्चन नंबर 8, दक्षिण भारत को जीतने के लिए मलिक काफूर को किसने भेजा था?
सही जवाब है option number D Alauddin Khilji. Question number nine, Bharat के प्रथम नौसेना अध्यक्ष कौन थे? सही जवाब है option number C Ramdas Katari. Question number ten, Bharat की प्रथम महिला शासिका कौन थी? सही जवाब है option number B Razia Sultan. Question number eleven, Asiatic Society of Bengal के संस्थापक कौन थे? सही जवाब है option number D William Jones. Question number बारह, भारतीय संविधान में न्यायिक पुनरीक्षण किस देश के संविधान से लिया गया है? सही जवाब है option number C America. Question number तेरह, लोकसभा के अधिवेशन चलाने के लिए कोरम होता है? सही जवाब है वन अपॉन टेन, एक बाई दस होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर चौदह, एक लैंप की बत्ती में तेल ऊपर चढ़ने के कारण क्या होता है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी केशिकत्व। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, भारतीय संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? सही जवाब है option number D doctor Rajendra Prasad. Question number सोलह, निम्न में से किस भारतीय महिला ने दो बार एवरेस्ट पर चढ़ने में सफल रही? सही जवाब है option number B Santosh Yadav. Question number सत्रह, वर्तमान समय में संपत्ति का अधिकार किस श्रेणी में है?
सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी कानूनी। क्वेश्चन नंबर अठारह, बारहमासा के रचनाकार कौन है? सही जवाब है option number D Malik Mohammad Jayasi. Question number उन्नीस, राज्य सरकार के राजस्व का मूल स्रोत क्या है? उसका कर। सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए बिक्री कर। इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर बीस, कपास का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी चीन। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, औरंगजेब की मां का नाम क्या था? सही जवाब है option number B Mumtaz Mahal. Question number बाईस, शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग का अंतिम महीना है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए फाल्गुन अर्थात फागुन। क्वेश्चन नंबर तेईस, माचिस की तिल्ली में किसका प्रयोग किया जाता है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी लाल फास्फोरस। क्वेश्चन नंबर चौबीस, डेंगू बुखार किसके काटने से फैलता है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी ए और बी दोनों को काटने से फैलता है, अर्थात एंडीज मच्छर और क्यूलेक्स मच्छर के काटने से डेंगू बुखार फैलता है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, बुढ़ापा रोकने की औषधि है? सही जवाब है option number A cysteine. Okay, question for you, आपके लिए एक सवाल है, यदि आप जवाब जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखेंगे क्यू फॉर यू और इसका राइट आंसर। तीसरे अंपायर नियम के प्रथम शिकार कौन सा खिलाड़ी बना था? यदि आप आंसर बता सकते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखिए क्यू फॉर यू और इसका राइट आंसर। वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिए और आपने यदि इस वीडियो को शेयर कर देते हैं अपने दोस्त जनों के पास, व्हाट्सएप ग्रुप में, इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर, जहाँ कहीं भी हो सके तो आपकी बहुत अच्छी बात होगी। तो मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। आपका दिन शुभ हो। और दोस्तों आपको बता दें कि आपके लिए ये चैनल पे बिल्कुल इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को ही लेकर आया जाता है। आप रेगुलर हैं, एक से दो महीने दो महीने रेगुलर हो गए हमारे वीडियो के साथ, तो आप में एक कमाल की एक्स्ट्रा टैलेंट आएंगे, यानी कि इंटरनल कॉन्फिडेंस आपका बिल्कुल बढ़ेगा। और आप अपने स्कोर को वीडियो देखने से पहले काउंट करते चलिए, अर्थात जब वीडियो के क्वेश्चन प्ले होता है तो आप उसे देख लीजिए कि कितने सवालों का आप सही जवाब दे पा रहे हैं, और हमें कमेंट वर्क करके बता देने देने से आपका कॉन्फिडेंस लेवल पे प्रभाव पड़ेगा, इसलिए कमेंट कर दिया करें। मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। वंदे मातरम।